अरिशो इतली से युनानी दार्शनी कौन से थे अरस्तू प्लेटो औरे अरस्तू प्लेटो औरे डेकार्टे और इसके बाद हमने पढ़ा कि जो मनमस्तिक्स के जो समर्थक रहें कौन-कौन थे जोच है बर्कली है कान्थ है थोमस रीड है और चेतना की बिज्ञान का प्रमुक कौन वाइस यही थो और डीवी था और वेवार की बिज्ञान का प्रमुक कौन है पर्मुक वेवारवादी Κोन है फर्मुक वेवारवादी जई बी वाटसर जोन ब्रोडस से वाटसर पर्मुक उतर वेवारवादी कोन है स्केनर स्केनर कहा से है स्केनर का पूरा नम क्या है बराम नहीं बुरहम बराम है के अब बराम कर रहे है बुरहम फेड़ी के स्केनर है यह पड़े चेतना सबद की आलुचना किसने की आउटलाइन ओफ साइकलोजी पुस्तर किसके है परिंसीपल ओफ साइकलोजी पुस्तर किसके है विलियम जेम्स के साचरे वादी या संग्रचना वादी संपर्दाए किसने दिया था विलियम मुंत औरे पीचनार विलियम मुंत औरे पीचनार परियोगात्मक मनुविग्यान का जनक कुन है वेलियम बूंट पर्थम इस पर्थम एक मनोवीज्यान परियोग शाल इस्तापना कब गई अठाथारा सो उनिया से किसने की करह की किस देश में किस देश में जर्मनी किस स्थान पे लिब जिंग सर में हैना कौन से विश्व इलिद्याले में कालमार्स इसके बाद पर्मुक वेवारवादी वार्टसन उत्तर वेवारवादी स्केनर है इसके बाद हमने मनो विज्ञान की क्या पड़ी प्रिभासा तो प्रिभासा में एक सबसे पहले हमने पड़ा कि मनो विज्ञान वेवार का विज्ञान है यह पिल्सबरीने का definition पिल्सबरी के है जबकि मनो विज्यान को वेवार का विज्यान के रूप में सविकार किया वार्षन मनो विज्यान को वेवार के विज्यान के रूप में सविकार किया जे भी वार्षन है और मनो विज्यान को विवार का विज्यान कहा पिल्श वरीन है definition पिल्स वरी के और यही सबसे बड़ी विवाद है और मैंने यह कहा था कि यह definition पेपर में आते हैं न हर candidate के त्यारी करने वाला क्या करेगा वाटसन करेगा कि मनो विज्ञान को वेवार के विज्ञान के रूप में परिबासित नहीं किया, परिबासित किया था सबसे पहले फिल्षबरियन, और वेवार के रूप में, मनो विज्ञान को वेवार के रूप में अगर किसी ने डिफिनेशन दिये, ये बाते में पहले बता के गया था, फिर पड़ा कि मनोविज्यान वेवार का सुद्ध, नेशित, धनात्मक, मन्रहित विज्यान है, वार्सन का कथन है, इसके बाद हम पड़े स्कीनर का, स्कीनर कहरा कि मनोविज्यान वेवार अनुभाव का विज्यान है, स्कीनर का कथन है, मनोविज्यान वेवार का विज्यान वह अनुशासित विज्ञान है यह बात भी स्केनर कहता है अब स्केनर के बाद हम बात के गेरिशन की किसकी गेरिशन की मनों विज्ञान का सम्मन्द परतेक्स मानव वेवार से होता है कथन किसका है गेरिशन का फिर हमने बात कि एक इसी से बिलोंग करता हूँ एक कथन है करो कियें इसके बाद करों कि बाद हम पड़े हैं वुड़वर्ड नहों ने कहा है कि मनो विज्ञान वातारों के संप्रक में होने वाले माना व्यवार का अधेन है मन वेवर का अदेन अमने बात ये भी कि यहां पे अदेन वर्ड को निकाल दिया जाए विज्ञान वर्ड जोड दिया जाए तो definition तो है ये वुडवर्थ की पर ये definition मनोवीज्ञान के नहीं सिख्षा मनोवीज्ञान के हो जाएगी फीर Woodworth ने करनाटकी भात भी कही थी कि मनो수ijnavigyan ने सबसे पहले आतमा का त्याग की त्याग किया फीर मनमस्टिक्स को त्याग दिया अब चेतना को त्याग कर वेवारवाद को अपनाए वेवारवाद को अपनाए वेवारन इसके बाद अमने definition बात की वारेन की किसके वारें वेड़ बोटीजी मैं बताता हूं यह है वीलियम मैडूगली कई कहते हैं मनो-विघ्ञान वेवार का विधायएक विधायट विधायन मनो-विघ्यान विवार का यतर्त विख्यान मनो विज्ञान जिवीत प्राणियों के विवार का विधायक विज्ञान यह विलियम मैंग्डूर मैंग्डूर के बाद वारेन वारेन कहता कि मनो विज्ञान बोरिंग मानो परकरती का अधेन बोरिंग कहता कि मनो विज्ञान विवार का यानि मनो विज्ञान मानो परकरती क अधेन यह मनों परकरती गादेन ये बात बुरीं और बुरीं की बात का समर्थन करता है लेक्षी लोरएब फीर वारेन आता है को nasa waren झाहिए तुम्हार उन कहता है कि मनोविज्ञान विवार और मानसिक प्रिक्रिया का अदेन है अगर मनोविज्ञान विवार और मानसिक प्रिक्रिया अदेन सेंट रुकी है अगर इसी के साथ जोड़ दिया जा कि मनोविज्ञान विवार और मानसिक प्रिक्रिया का विज्ञानी गदेन है तो ये कथन हो ज साथ अंतैकरिया या अनाक्रिया, का अधेन करताया क यह बाते घेरिठ की थे इसके बाद पड़े जैंसे डीवर का पड़ा की Manovigyan विष्ध विज्द विज्द विशुद विज्द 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 विज्द्व०ु ए ये बाते हैं थोड़ा थोड़ा साथ रिवाइज करते जाएगआं ओर त्वी पूरो पढगाने तो आपम पांच मिन्ट की कर लिया करांगा थार यह दिमाग में देरे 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 सेव हो जागी मनोविज्यान के अनुसंदान के चरण मैंने चार बता है और मैंने का आप सबसे पहले आपन समय से का चैन करेंगे परदर डाटाओं का संग्रह करेंगे उस समस्या का चेंग दूसरा होता है समस्याओं का परदर डाटाओं का डाटा कलेक्शन करना तीसरा होता है निसकार चोथा होता है पूनारे निर्यक्षन पूनार निर्यक्षन चार्चरन होते हैं और अनुपरियोग के रूप में जो हमने उन चीजों को परियोग यानि मानव मनुविज्ञान के लक्स है अब मनुविज्ञान की लक्षों में पहले बात करें तो पहला लक्स है मापनवर्णंद क्या है मापनवर्णंद और दूसरा है पुर्वानुमान वे नियंत्र और तीसरा है व्याख्यान के मापनवर्णंद क्या है किसका मापनद किसका वर्णद आप मनुविज्ञान के लक्ष में किसके मापन गर रे हो आपका लक्स है कि आपका टारिट क्या है तो यह पे अपर मापन वर्णंदम एक बात ध्यान रखेगा किसी भी प्राणी का जो पहला लक्से होता है उसका विभार और उसकी मानसी के परकिरिया मानसी के परकिरिया मानसी के परकिरिया को या आप कह सकते हैं संग्यानात्मक परकिरिया क्या कहेंगे संग्यानात्मक परकिरिया या इसी को कह सकते हैं अपन ग्यानात्मत परकेरिया पहली बात मनोविज्यान के लखसे में होता है पहला लखसे किशी भी प्राणी का होता है उसके विवहार और मांसिक प्रिक्रिया को जनना उसका अध्येन करना उसका वरणन करना और उसका फिरे मफन करना यानि पहला टार लगत किसी भी प्राणी के वेवार और उसकी मानसीक प्रक्रिया या संग्यानात्मिक प्रक्रिया का अधेन करना उनका वनन करना और फिर उसका मापन करना पहला लग से होता है पहला टारगेट ही होता है मनोवी ज्यान के अंतरगतापन किसकी बात करते हैं वेवार की बात करते हैं मनोवी ज्यान में जानने के प्रयास करते हैं तो वेक्ति की वेवार की बात कर रहे हैं कि वेक्ति ऐसा वेवार क्यों कर रहा है अमुक वेक्ति के इस वेवार किये जाने क से उसने ये विवारे किया होगा तो कहने का मतलब विवार और मानसिक प्रीक क्रिया का वरणन करेंगे उसका अधेन करेंगे और फिर उसका मापन करेंगे दूसरा होता है पुर्वानुवान या इंटर्ण इसमें किसी भी प्राणी के बारे में पुर्वा कथन का आजा सके प कई बार अपने छोटे बच्चे की पड़ाई को देखते हैं या फिर उसके वेवार को देखते हैं तो कहते हैं बच्चा डोक्टर बनेगा बच्चा इंजिनियर बनेगा सही ने भी देखो क्लास के अंदर टीचर ने कभी ने कभी आपको बूल लाओगा कि बिटा तु इंदर कमेरी एं तो वही करेगा जो दुनिया नहीं कर प्तो कहने का मतलब उनके विवार सी कह रहे हैं फटक बुर्वान इंदर पुरू रमान लगाय जाता है जातकि पुरू-गाजा सकते उन पुरू ओन-पुर आनुमानों के आदार पे बच्चों का आंक्लन समय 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 अच्ट की आजाज सके समय समय पे उनुका अंगल्क्ला की आजाज चाफ तो दूसरा होता है पूरВान मान या कि आपने किसी बच्चे के बवी से बाक्र तो कर दि तो क्या बवी से बाक्र shr據 साकार करने के लिए उसके उपर नियेंटरन करना जुरूरी है बिल्कुल उस पर नियंतरन करना जुरूरी है फिर उसके व्याख्या करते हैं फिर अगली बात क्या आते हैं उसकी व्याख्या इस विभार मानसिक परिक्रिया उसके पुरुआ अनुमान इन सभी की व्याख्या के जाते हैं और मनोविज्यान के मुटे तोर पर किटने हैं तीनी लख्स हैं मांपन वरणन होता है कई बार पेपर में आप से पूछ लिया आ जाता है किझी में ने से मनnie का लकस है नहीं और आपको पता है कि गथन में कहले नहीं आपको पता होना चेह की मांपन व 맛있 नःतन है या नहीं या कि इसके Part Втор मनो विज्ञान की साखाएं मनो विज्ञान की साखाएं मनो विज्ञान की साखाएं या फिर मनो विज्ञान के छेतर साखाय मनो विग्यान के चैथर आपकी बारिके से समझाता जाऊ हुं कि किόकि आ trailers Republic बनेगा कि कि में से मनो विग्यान का चैथर नहीं और परसुपल कोई विसेशता देगा पाल और कोई क्या देगा विसेश्थबर एक कथम देगा और आप कहलेगा कि बताइए मनोविज्यान की कौन सी साखा के इंतर का देन किया जाता है ऐसा बूलेगा तो मनोविज्यान की पहली जो साखा है वे सामाने मनोविज्यान सामाने मनोविज्यान जर्नल साइकोलोजी की बात करें अब जर्नल साइकोलोजी में क्या है साथ क्या है जर्नल साइकोलोजी मनोविज्यान की सम्मने मनोविज्यान जर्नल साइकोलोजी जो है मनोविज्यान के जो सभी साखाएं उनके साथ इसका सम्मन है इनके अन्य जो मनोविज्यान के जो शाखाएं है उन सभी साखाओं से इसका सम्मंद होता है मनो विज्यान के सभी साखाओं से इसका सम्मंद होता है क्योंकि मनो विज्यान के सिध्धांतों और मनो विज्यान के नेमों का इस साखा के अंतरगत अधेन किया जाता है मनो विज्यान के जितनी भी साखाओं की नेम और सिध्धान्त होंगे उन सभी का देन जर्नल साइकोलोजी में करेंगे तो यहां पर दो कथन बनेंगे एक तो है कि मनो विज्यान की कौन सी बात है पहली कथन ही होगा कि मनो विज्यान की सभी साखाओं से समन्द इस साखा का मनो विज्यान की सभी साखाओं से क्या होगा समन्द होगा क्योंकि अब समन्द क्यों होगा इसके पीछे रीजन ये है कि मनो विज्यान के इस साखा में मनो विज्ञान के नियम, मनो विज्ञान के नियम वे सिध्धान्तों, मनो विज्ञान के नियम वे सिध्धान्तों का अधेन, अब देखो ये किशन बन गया कि नहीं बन गया आपके सामने, कि मनो विज्ञान के नेम सिद्धानतों का अधेन किस साखा में किया जाता है बन्या किनी किशन कि मनो विज्ञान के नेम सिद्धानतों का अधेन किस साखा में किया जाता है समाने मनो विज्ञान इसमें समाने मनो विज्ञान इसलिए सभी साखाओं से इसका क्या है समाने कारण क्या है कि मनुविज्यान के नियमों मनुविज्यान के सिद्धान्तों का इसके अंतर का धेन किया जाएगा अलग-अलग साखाओं के नेम अलग होंगे सिद्धान्त अलग होंगे उन सभी नेमों सिद्धान्तों का इसके अंतरा देन किया जाता है इसलिए मनोविज्ञान की सभी साखाओं का समन समने मनोविज्ञान से होता है समने मनोविज्ञान से एसमाने मनुविज्यान के जनक सिग्मड फ्रोईड है सिग्मड फ्रोईड है सिग्मड फ्रोईड एसमाने मनुविज्यान के जनक सिग्मड फ्रोईड है कौन है सिग्मड फ्रोईड अब देखिए एसमाने मनुविज्यान हुता क्या है कोई भी प्राणी एसमाने विवार क् है सामाने का मनलत समझ वियाक हूं पहले रूप跟大家 किने न के पहले किसी नहीं देखा न किया है ये ऐस्ञानी विवार कियुँ हूआ इस इस ऐसमाने विवार के पीछे कारण क्या थे इस ऐसमाने विवार के अंतरगत क्या कारण है उसकी विवेचना करना यही तो एसमाने विवार तो इसमें ऐसमाने विवार वाले जो वेक्टी होते हैं पहली बार तो एसमाने विवार करने वाले वेक्टी उस समय उस परिस्तिति तो क्यों कर रहे हैं उनके पिछे क्या कारण है इसमें बेक्टी की मनोदसा का खास करके इसमें जो अद्धेन किया जाता है ध्यान से सुनिये एक तो विक्ति के विभार लिखना नहीं बर सो ले ना विक्ति का विभार विक्ति की मनोदसा विक्ति की मनोदसा और विक्ति के पर्सनल्टी विक्ति की पर्सनल्टी विक्ति के विभार उसकी मनोदसा विक्ति का विक्ति का क्या किया जाता इसमें अधेन के अधेन के अधेन अधेयन , अए समने मनोविज्यान में विक्ती के विवहार , मनोदस्या mechanics देन करते हैं , अब इस वियवहर चाहर के बात करेंगे जैसे कोई विक्ति ऐसामाने विवार क्यों कर रहा है ऐसामाने विवार इस ऐसामाने विवार के अपन क्या जानने का प्रियास करेंगे कारण उस ऐसामाने विवार के पिछे क्या कारण था उस ऐसामाने विवार की क्या करेंगे आपे विवेचना करेंगे कई बार कुर्शन तो यहां पर देखो आमने जो बाप सीखी कि ऐसा मने मनोविज्ञान के अंतरगत वेक्ति की वेवार वेक्ति की मनोदासा और वेक्ति की वेक्ति की उसकी परसनल्टी का अदेन किया जाए इस साखा के अंतरगत वेक्ति जब कूसमायजी तो या कूसमायजी तो वेक्ति दुवारा एस सामाने वेवार क्यों किया गया उस एस सामाने वेवार के पीछे क्या करना है उसकी क्या विवेशन ये सब जानना किसके अंतरगत आता है एस सामाने मनोविज्ञान अब क्यूशन कैसे आएगा अब बा विक्ति के विवहार मनोदसा और विक्तित्वय का अध्यन मनोविज्ञान की कौन सी साखा के इंतरगत किया जाता है ऐसा मनोविज्ञान एसा मने मनोविज्ञान के जनक कोन है सिगमड फोल कौन है सिगमड फोल तो विक्ति के विवहार मनोदसा विक्तित्व का अध्यन किया जाता है एसा मनोविज्ञान में एसा मने विवहार जो करता है वो विक्ति कूशमाईजित होता है कूशमाईजित विक्ति के एसा मने तोड़ी डाउट होगी यहां सिर्फ अदेन कर रहे हैं पर ऐसा मने मन विभार को जानने का परियास जिसमें करते हैं और उनको सुधार करने का जो परियास किया जाता है वो नैदानिक मनोवी ज्ञान में होता है उप्चारात्मक मनोवी ज्ञान में होता है वो बोधन मनोवी इसी का दूसरा उप नाम है उप बोधन मनोविज्ञान उप बोधन मनोविज्ञान क्या होता है इस साखा में लिखो हमने एक बात पड़ी कि ऐसा मन मनोविज्ञान में रिखती कि विवार उसके कूश में जनके कार है है ना कार उनकी विवेशना जानते हैं सामाने विवार्थियों कर रहा है उसके जानने का प्रियास करते है जबकि निदान का अर्थ क्या होता है देखो पहले इन वर्डू को जानना चीए एक होता है निदान का अर्थ ही क्या होता है जानना होता है निदान का अर्थ क्या है जानना और उप्चार का मतलब क्या है वैसे इसका समाधान होता है क्या होता है समाधान अब क्या जानने की बात कर रहे हैं अपन किसके जानने की बात कर रहे है निदान में क्या जानने का प्रियास कर रहे हो कू समायोजित विवहार एक विक्ति के कू समायोजित विवहार के कारणों को जानना और कू समायोजित विवहार को सुधारने का काम करना वो हो जाता है उप्चा हमने पड़ा कि कू समायोजित विवहार कू समायोजित देखो मैंने एक बात कही कि निदान का अर्थ क्या होता है जानना होता है क्या जानना है कू समयोजित विवार या कू समयोजित विवार को जानने का प्रियास कर रहे है मेरी बात समझ पा रहे हो नहीं समझ पा रहे है कू समयोजित विवार के कारण को जानने का प्रियास करें कि क्या कारण है ऐसा क्यू कर रहे है तो यह बात तो है समयोजित विवार को उसकी मनोदसा को और उसकी परसनेल्टी का देना और कू समयोजित के कारण का उनका चारणों को या आय समाने वेवार के कारण के लिखा और उनका समाधान्क कर रहें तो रिमिग्वा करें यह तो इनका कर रहे हैं कि आपका हो जाएगा एक उयास कर रहे हैं और सम्टों कर यह तो बैसमें के अंतरगत एखे कहांती चोटी इसका मतलब क्या है वेक्ति के विवार से सारी से क्या समंद है यानि सरीर से विवार का क्या समंद है शरीर से वेक्ति के वेवार का क्या समद है शमाँ पारो इस में क्या बता रह वेक्ति कोई भी व た रहा है तुम WHY और से सारी कृयां कर रहा है वेक्ति के वेवार में के गई वाइससा रीक्रियां का देर नहीं समझें कंषा कई बाड़ है योटअब बुठ्रडव और गु樂 लेगा रहा întु नीरी गाय एए है वह लोगते ना क्यूं बोलतें उसके विवारों सारी कृठियां Come FM गया है अपने ऺते अ tenía किसी वेक्तिक विग्ति के बारे में बहुता है किसी पर देख विवहार में उन सारी कलियाओं को दीखा है विवहार में यह उसकी विवारमें उन सारी जिया है यह विवहार के द्वारा और तो सारी क्रियाओं का देन किया जाता है इसके अंतरगरे व्यक्ति के विवार का सारी क्रियाओं पर आधार सारी क्रियाओं कि आधार पर आदेन केया जाता है जैक चलों कैसे नॉर में ले लेख संथ को सम्झेड से टुड़े हिस जूंजिक तो the सब्सक्राइए होगे संवाइजित भूगे सोभिता परिवरत कौनगे में जुलबा ले होगे जिसा दिन काम करें उनका काम करेगा है मितर मृली जादा होती है सब्सक्राइब एक इसके बाद सो बिलते मालिक थोड़ा कोई कि अलग से जैसे अपने ऐशा वेक्टी जो आईता करती क्या है अ अब इसके बात सारी के बाद होता है समाजिक समाजिक मनो विज्ञान का है वेक्ति सामाजिक परिस्तिते में कैसा वेवार करता है यही तो है देखो अगला क्या है सामाजिक मनोविग्यान अब सामाजिक मनोविग्यान आपको क्या बताता है सामाजिक मनोविग्यान कहता है कि वेक्ति सामाजिक परिस्तिते में कैसा वेवार करता है आपके सामने कैसे स कोई वी जानते है तो अपना समा जानते है की कसे है कई आपोअ कि ऑर वाली नहीं जानते पर बार्वाले जानते हैं की कि आता है करेँ में के आधर गुथवर और अश्य ठेंस कर्ब्यान कि और सांस्कृति игр प्रकिला में था होते हैं संस्कृति के मन को अमारी संसकृति के विवार का हümकर तो हमारे वीवार में पैसी कि यूद्टी याथा कई पर समय से तो घ्यां का यह कई तो फ्सकृति मान विजांतंत्रत्र विंगन के आईगे किसे सांस्कृतिक वी से इसके अंतरगते वेक्टी के वेवार कांगल है इसमें समाधिक परिस्थिती के अंतरगत आंगल है एक होता है जैविक मनोविज्यान क्या होता है जैविक मनोविज्यान में क्या होगा जैविक मनोविज्यान में प्राकर्तिक प्रिवेस होता है जैसे पटा है कि ठंडे पड़ेश के अंदर वेक्ति कर्मण होते हैं और गम पड़ेश के पाऊने भी द्रव्र वृत करें तो यह तो यह तो यह परामका . और करते तो पीछे रखते नहीं इस Есть है हम लोगों की क्या कपचन पीछे शस्ता करकित प्राकरत्य प्राकरत्त के प्राकरत्र हम कैसा वेवार कर हैं और यह आपको पता है ये बताने की जूरते नहीं हूते हैं, ठंड में आप बिल्कुल फिल हो जाते हैं, घर्मी में आप प्रोधी हो जाते हैं और पेपर की बात आए तो बस फारम बरते ही पेपर पाड़ देते हैं. विवार की मनोविञ्ञान के अंतरवत विवार से अठकर कोई बात ही नहीं हो रही है शीर्फ विवार अगर हमें विटिए कि वेभार कुछ जानगे तो सब कुछ जान के है ना तो बस इतना देहां रखेंगे